फाइनली काफ़ी लंबे टाइम के इंतज़ार के बाद samsung ने F34 5G smartphone के लिए अक्टूबर 2024 की लेटेस्ट सॉफ्टवेयर अपडेट जो है वो रिलीज़ कर दी है। तो आज की इस न्यू वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ इस अपडेट के बारे में, क्या कुछ इम्प्रूवमेंट्स और फीचर्स के साथ अपडेट रिलीज़ किया गया है। साथ ही साथ अभी तक आपके स्मार्टफोन में अपडेट नहीं आई है तो फाइनली आपके स्मार्टफोन में अपडेट कब तक आ जाएगी, सारी जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं, तो वीडियो को अंत तक देखते रहिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं कि samsung ने F34 5G smartphone के लिए अक्टूबर की लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच अपडेट जो है वो रिलीज़ कर दी है, जिसका अपडेट फाइल 262.21 MB की दी गई है। वन अक्टूबर 2024 का लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच इंक्लूड किया गया है। साथ ही साथ यह अपडेट इंडिया में ऑफिशियली रिलीज़ किया गया है। तो दोस्तों, आप लोग अपने फ़ोन के सॉफ्टवेयर अपडेट ऐप में चेकआउट कीजिए, अपडेट जो है वो आ चुकी होगी। काफ़ी अच्छी अपडेट है, अपडेट ज़रूर से ज़रूर कर लीजिएगा। और जिन भी यूज़र्स को अभी तक अपडेट नहीं मिली है उन्हें तीन से चार दिनों में अपडेट मिल जाएगी। वहीं पे बात करें इस अपडेट के चेंजेस एंड इम्प्रूवमेंट्स के बारे में, क्या कुछ नया इस अपडेट में ऐड किया गया है, तो देखिए कोई भी मेजर चेंजेस इस अपडेट में नहीं की गई है। माइनर माइनर सी चेंजेस इस अपडेट में की गई है, जैसे कि डिवाइस के स्टेबिलिटी को इम्प्रूव किया गया है, डिवाइस के परफॉर्मेंस को इम्प्रूव किया गया है, Bug's Fix किए गए हैं, नए पुराने फीचर्स को इन्हेंस करने की कोशिश इस अपडेट के अंदर की गई है। तो आज की इस न्यू वीडियो में यही कुछ इन्फॉर्मेशन था। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।